तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग, welcome back to the video. तो गाइस आज वाली वीडियो में दोबारा से खेलने जा रहा हूँ मैं zooba, और आज वाली वीडियो में गाइस हम लोग ट्राई करने वाले हैं एकदम नया आइटम जो कि फेरोमोन एसेंस है। आपको शायद पता भी होगा इस आइटम के बारे में, बट ये वाला आइटम गाइस अब दोबारा से आ चुका है। मतलब गेम में पहले मतलब इतना ज़्यादा यू मतलब यूजलेस था पहले, बट अभी उन लोगों ने जो भी डेवलपर्स हैं zooba के, उन लोगों ने उसे काफ़ी ज़्यादा फिक्स कर दिया है। तो अभी बहुत ज़्यादा बढ़िया हो गया वो फेरोमोन जो भी आइटम है फेरोमोन वाला। एक तो मैं नाम भी गलत ले रहा हूँ, फेरोमोन एसेंस ये इसका नाम है। तो ये वाला आइटम मैंने देखा था यूज़ करके काफ़ी ज़्यादा तगड़ा हो गया है और मेरे को लग रहा है कि भाई ये वाला आइटम यूज़ होने वाला है स्क्वाड में खासकर। तो इस वाली वीडियो में गाइस मैं उसी वाले आइटम को यूज़ करने वाला हूँ और तीन करेक्टरों पर हम लोग वो वाला आइटम यूज़ करेंगे, जिससे कि आपको अच्छी तरीके से पता चल जाए कि वो आखिर काम कैसे करता है, ठीक है। तो पहले हम लोग जेड पे यूज़ करेंगे। तो पहले वो वाला आइटम देख लेते हैं कि वो आखिर है कहाँ। तो ये रहा अपना फेरोमोन एसेंस, ठीक है। तो ये क्या करता है, देखो ये लिखा हुआ है special abilities attract nearby target, disabling them, locks their weapon, consumable and active skill. अभी हम लोग इसे यूज़ करेंगे इस पर, ठीक है। और इस पर मैं जेड के हिसाब से क्या लगा लेता हूँ, ये लगा लेते हैं, और ये भी लगा लेते हैं वैम्पायर टीथ, और एक और ये भी लगा लेते हैं। ये चारों चीज़ पर बेस्ट रहेंगी। ओके यार, तो भाई मैं सोचा हूँ कि यहाँ पर हम लोग स्क्वाड ही लगा लेते हैं, और स्क्वाड में वैसे एड्रेनलिन लगाना ज़रूरी तो है, पर ठीक है कोई बात नहीं, हम लोग इसी से चलने वाले हैं, क्योंकि फेरोमोन एसेंस का ज़्यादातर शायद अच्छे तरीके से असर स्क्वाड में दिखेगा, सोलो में इतना ज़्यादा खासा असर दिखेगा नहीं इसका। स्क्वाड में काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है, इसीलिए हम लोग स्क्वाड खेलने वाले हैं यहाँ पर रैंडम। और ये वाला गाइस मैं आपको बता देता हूँ, ये मैं बीटा वर्जन में से खेल रहा हूँ, क्योंकि जो वाला आइटम है ना वो अभी तक गेम में शायद आया नहीं है, या फिर आ भी गया होगा तो अभी उसमें जो भी अपडेट वगैरह आने वाले हैं वो अभी तक नहीं आए हैं गेम के अंदर। तो इस वजह से मैं बीटा में से खेल रहा हूँ। और मेरे यहाँ पर टीम है पूरी लेवल इलेवन तक की टीम है, ठीक है। तो फेरोमोन एसेंस का देखते हैं कि कैसे कैसे काम करता है। तो सारे वेपन उठा लो यहाँ से, ठीक है। ये देखो फेरोमोन एसेंस काम किया अभी। अच्छा एक्टिव जो भी हम लोग एक्टिव एबिलिटी यूज़ करते हैं तभी ये काम करता है, ठीक है। तो अभी रुको, मैं किसी दुश्मन के पास जाता हूँ, उसको मारूंगा। इसका असर बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। देखो जैसे अभी मैं इसके पास आया हूँ तो ये अपोनेंट वाले एनिमीज हैं उनको डिसेबल कर देगा। देखो वो सारे के सारे स्टन हो गए बहुत तगड़ी तरीके से। ये बहुत ज़्यादा खतरनाक है भाई। अगर मेरी स्क्वाड यहाँ पर असली वाली होती ना तो सबके सब चले जाते स्टन वाले बंदों पर, अब तक पूरी स्क्वाड साफ हो जाती। तो यहाँ से मैं एड्रेनलिन लगा के नहीं आया हूँ तो मेरे को थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। दोबारा से देखो स्टन हो गई, मतलब ऐसे जैसे ये बंदे नॉकआउट हो जाते हैं ना तो इससे बेस्ट हो जाते हैं बंदे, मतलब समझ गए होगा ना मैं क्या कह रहा हूँ। जैसे ये नॉकआउट बंदे हैं, अगर मैं फेरोमैन का यूज़ करूँगा तो ये बंदे नॉकआउट हो जाएंगे। देखो ये बैठ गई मौली, ये ऐसे हो जाते हैं। तो ये बहुत खतरनाक है भाई, और हर बार काम करता है जब भी आप एक्टिव एबिलिटी यूज़ करोगे। पर ये है कि दुश्मन के पास आके एक्टिव एबिलिटी यूज़ करोगे तो ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। ये देखो जितने भी इसके रेडियस में आएंगे ना सब के सब स्टन हो जाएंगे और ऐसे ही गिर पड़ेंगे, जैसे कि वो रिवाइव होने के लिए बैठ जाते हैं वैसे। एक मिनट, मेरे मेरे पास हेल्थ किट नहीं है। ये भी बैठ गया, चल बैठ, ख़त्म। बहुत सही है भाई, गारंटी से मैं बता रहा हूँ स्क्वाड में यूज़ होने वाला है बहुत खतरनाक तरीके से, इसका बहुत खतरनाक तरीके से यूज़ होने वाला है। अभी इन्फ्लेटेबल मसल लोग छोड़ने वाले हैं, इसके ऊपर आने वाले हैं। ओके यार, तो हमने जेड पर यूज़ कर लिया। अब मैं सोचा हूँ कि आप किसी और करेक्टर पर यूज़ किया जाए तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा।
तो देखते हैं भाई निक्स पे यूज़ करें तो कैसा रहेगा, क्योंकि निक्स की एबिलिटी भाई तो बार बार आती रहती है। तो निक्स पर तो बहुत अच्छी तरीके से काम करेगा, जेड में तब भी टाइम ले रहा था, तो एक बार निक्स पर भी ट्राई करके देख लेते हैं। ठीक है, तो अभी मैं निक्स से स्टार्ट करने वाला हूँ। निक्स पर देखेंगे कि भाई हर बार काम करेगा या नहीं करेगा, या फिर इसका भी कोई कूल डाउन टाइम है। वैसे मेरे को लग रहा है कि इसका भी कूल डाउन टाइम तो होगा, क्योंकि अगर हर बार जब भी हम लोग एबिलिटी यूज़ करें तभी काम करेगा तो तो बहुत ज़्यादा खतरनाक हो जाएगा। तो इसके हिसाब से तो मेरे को लग रहा है कि इसका कूल डाउन तो ज़रूर होगा। तो अभी नेक्स्ट की एबिलिटी से पता चल जाएगा इसका कूल डाउन कितना है और कितना नहीं है। ओके यार, तो अभी मैं चेक करने वाला हूँ कि कूल डाउन है। तो अभी ये एक बार काम कर गया, अभी देखते हैं इसकी एक्टिविटी दोबारा से रिलोड होगी, नहीं काम किया तो इसका मतलब कूल डाउन तो है इस पर, अभी भी काम नहीं किया। ठीक है, देखते हैं कब तक काम नहीं। ओके, तो अभी ये देखो स्प्रे का साइन आया था ना, तो इससे समझ जाओ कि भाई जो भी अपना फेरोमोन एसेंस का आइटम है वो कूल डाउन जो भी इसका रिलोड हो चुका है, ठीक है, वो तैयार है काम करने के लिए। तो अभी अब आप यूज़ करोगे तो काम कर जाएगा। तो ये सीन है इसका। तो एक्टिविटी का कूल डाउन तो है थोड़ा सा, पता नहीं कितना, पाँच दस सेकंड का तो है, ठीक है। तो आराम से यूज़ करेंगे। अभी मैं यूज़ कर सकता हूँ, तो एकदम बीच में घुसना पड़ेगा इसके लिए। टैंक करेक्टर्स पे आप लोग आराम से यूज़ कर सकते हो इसको, क्योंकि ये एकदम बीच में घुस के यूज़ करने वाला आइटम है ये। क्योंकि अगर आपको बंदों को स्टन करना है तो दूर से स्टन नहीं होगा, बीच में उसकी जो भी रेडियस है उसमें आने चाहिए बंदे, तभी जाके स्टन होने वाले बंदे, वरना स्टन नहीं होंगे। इसीलिए इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा अगर आप फेरोमोन एसेंस लगा रहे हो तो। ओके यार, तो वैसे नेक्स्ट से भी काफ़ी मज़ा आ रहा है फेरोमोन एसेंस में, बट मेरे को लग रहा है कि टैंक करेक्टर पर लगाए ना तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। जैसे जैक, जैक वाले करेक्टर पर काफ़ी ज़्यादा खतरनाक रह सकता है ये, क्योंकि जैक को जैक को भाई मिल जाएगा, थोड़ा सा टाइम मिल जाएगा अपनी जो भी उसकी एक्टिविटी होती है ना जिससे वो हाउल करता है, तो उसमें थोड़ा टाइम मिल जाएगा, मेरे को ऐसा लगता है। तो ये जैक के लिए तो काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। ओके गाइस, तो मैंने जैक से गेम स्टार्ट कर दिया और इस पर मैंने inflatable muscle, pheromone essence, vampire teeth और अपना जंगल शूज़ लगा रखा है। तो इससे मेरे को लग रहा है कि ये वाला आइटम सही है भाई जैक के लिए। जैक को शायद खतरनाक भी बनाएंगे ये लोग ये वाला आइटम, और जैक वैसे भी खतरनाक हो जाता है अपनी हॉल वाली जो भी इसकी एक्टिविटी है ना उसके बाद। यहाँ से पहले हॉल कर लेते हैं, थोड़ा सा इसकी स्पीड स्पीड बढ़ा लेते हैं, उसके बाद देखेंगे क्या सीन है इसका, ठीक है। आ जाओ भाई, वेपन्स वगैरह मेरे पास आ ही चुके हैं। अपना जैक है जो कि फुल पावरफुल हो चुका है, पूरा सात स्टैक कर रखा है मैंने इस पर। और अब वही फेरोमोन एसेंस का देखो आपको कमाल दिखाने वाला हूँ। ये वास्तव में जैक पे यार वास्तव में बहुत अच्छा है। देखो अभी दिखाता हूँ मैं, जब सात बंदे मारे थे ना तब मैंने नहीं दिखाया, बट अब मैं दिखाऊंगा क्योंकि मैं चाहता था कि भाई पूरा स्टैक हो जाए ना तब मजा आएगा। देखो यहाँ पर पाँच बंदे हैं, इनके झुंड में घुस के, अरे रुको भाई ऐसे खींचो मत, क्या कर रहे हो, खींचा तानी क्यों कर रहे हो, ये ठीक है। अब यहाँ से मेरे पास इसकी प्राइमरी इंस्टिंक्ट वगैरह सब है, तो इससे भाई डबल डैमेज देगा, डबल डैमेज। देखो एक बंदा तो डाउन भी हो गया, लेवल इलेवन के हैं अभी, अगर लेवल बड़े भी होंगे ना तब भी बहुत ज़्यादा खतरनाक रहेगा। इसीलिए जैक पर तो वास्तव में खतरनाक चीज़ है। यहाँ पर दोबारा से करते हैं, देखो सब के सब बंदे स्टन, मारो इन दोनों को। आ जा भाई पेपर, तू भी आ जा, तू कम बचेगी। ये क्या होता है भाई एनिमेशन था इसका तगड़ा वाला, कौन मारेगा? जैक खतरनाक हो चुका है भाई इस वाले आइटम के साथ, ये बात तो पक्की है। जैक के लिए आइटम निकला है ये वाला लो।
एक और बार भाई यहाँ पे मैं स्टन करूँगा इन लोगों को सबको बीच में घुस के एकदम। अरे रुक, मेरे को बीच में घुसने तो हॉल करूँगा। वाह सब के सब एकदम स्टन है, जल्दी से मारो उनके पास। बहुत ज़्यादा खतरनाक डैमेज देता है गाइस हॉल करने के बाद। आपने अगर नोटिस करा हो, नहीं करा हो तो नोटिस करके देखना, बहुत खतरनाक डैमेज देता है भाई। ये देखो सब खत्म कर दिया उसने अकेले जैक ने भाई, मज़ा आ गया। जैक पर लिटरली भाई वो पी वाला आइटम, ये मैंने अभी ट्राई करके देख लिया। अब जैक से थोड़ा सा खेलने में मज़ा आएगा। और गाइस यार आप लोग कमेंट करके बताना कि ये वाला आइटम आपको कैसा लगा, और अगर ये वाला गेम में आ जाएगा अच्छी तरीके से तो आप लोग यूज़ करोगे या नहीं करोगे। और ये मेरे को लग रहा है कि शायद ये क्रेट्स में से मिल सकता है आपको, अगर मिले तो। मेरे को लग रहा है चांसेस हैं कि भाई ये क्रेट्स में से भी मिल सकता है। और आज वाली वीडियो का कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। तो आज वाली वीडियो में इतना ही, बाय बाय।